हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। साथियों, ख़ुशख़बरी आज आ चुकी है। HSSC के द्वारा जारी किए गए हैं दो बड़े नोटिस। तो दोस्तों इसके फाइनल रिजल्ट जारी किए गए हैं HSSC के। तो दोस्तों बहुत कैंडिडेट इसका इंतज़ार कर रहे थे दोस्तों इस रिज़ल्ट का। दोस्तों दो भर्तियों के जारी किए गए हैं फाइनल रिज़ल्ट। तो दोस्तों ख़ुशख़बरी है आप सभी के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर पहली बार जुड़े हुए हैं तो चैनल को अभी आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन हो उसको भी प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट वीडियो HSSC से मिलते रहे, जैसा कि मैं यहाँ पर अपडेट लाता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि मैं HSSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गया हूँ। तो दोस्तों आपको करना क्या है, कैसे आपको भी चेक करना है, तो दोस्तों आपको रिज़ल्ट सेक्शन पे आपको जाना होगा। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों ये दो नोटिस आपको देखने को मिल जाएगा। एडवर्टाइज बारह से दो हज़ार उन्नीस का एडवर्टाइजमेंट जारी किया गया है। ये दो इसके रिजल्ट जारी किए गए हैं, मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। तो उससे पहले मैं आपको थोड़ी जानकारी दिए देता हूँ। Result of the written examination and notice to the candidate for for scrutiny of document for the post of carpenter instructor की कैटेगरी नंबर 96 का है और ये रिजल्ट जारी किया गया है कैटेगरी नंबर थ्री का। तो आइए दोस्तों इसका नोटिस देख लेते हैं, कैसा नोटिस आया है और नोटिस में क्या दिया हुआ है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर एक ख़ुशख़बरी है आप सभी के लिए। तो दोस्तों ये रिज़ल्ट इसका जारी किया गया है। आपका एग्ज़ाम सत्रह बारह दो हज़ार उन्नीस को लिया गया था। तो दोस्तों देख सकते हैं ये 61 पोस्ट के लिए रिज़ल्ट जारी किया गया है। आप इसे स्क्रूटनी डॉक्यूमेंट्स के लिए बुलाया गया है। तो आपको यहाँ पर मैं दिखाने वाला हूँ, इसकी डेट भी मेंशन की गई है, तो कब बुलाया गया है आइए इसको जानते हैं। ठीक है, तो दोस्तों आप सभी को मैं यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। आपको 12 मार्च को जाना होगा, ताऊ देवीलाल स्टेडियम पंचकुला में जाना होगा। दोस्तों आपको क्या-क्या ले जाना है आपको मैं इस वीडियो के माध्यम से बता दूंगा, जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों आपके सारे डॉक्यूमेंट्स ले जाना है। ठीक है, तो दोस्तों आपको मैं आपको इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप यहां पर जाकर चेक कर सकते हैं। ये तो रहा ये भर्ती का। अब दोस्तों कैटेगरी नंबर थ्री का भी नोटिस आपको मैं दिखाने वाला हूं, तो आप भी इसको भी चेक कर सकते हैं। तो जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं ये कैटेगरी नंबर थ्री, तीन का है। तो 45 पोस्ट पे ये रिज़ल्ट निकाले निकाले गए हैं। इसका जो एग्ज़ाम हुआ था अठारह बारह दो हज़ार उन्नीस को। तो दोस्तों इसका भी आपका स्क्रूटनी डॉक्यूमेंट्स होना है, जो कि आपको ले जाना है ग्यारह, ग्यारह तारीख को आपको जाना है। ठीक है, ताऊ देवीलाल स्टेडियम में। तो दोस्तों इस वीडियो में इतनी थी जानकारी। वीडियो अगर अच्छा लगा हो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।